बिसमिल्ले रामाने रहीम आज का जो हमारे टॉपिक है ये फॉर लूप के उपर है तो आईए शूरू करते हैं इस टॉपिक को और इसमें हम कंपैरेजन पर देखेंगे कि इसका वाइल लूप के साथ इस्पेशली क्या डिफेरेंस है कि हमने पिछला एक प्रोग्राम बनाय और उसके बाद इसका सेंडेक्स देखेंगे और कुछ इंपोर्टन पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे इसका फ्लोचार्ट देखेंगे और एक एग्जेंपल करके इस टॉपिक को खत्म करेंगे पहली चीज़ जो यहां पर बात कर रहा है फॉर लूप के अवाले से वह वह स्पेसिफाइड नंबर आपके पास जो है वह एक से ज्यादा हो सकता है दो तीन पचास दस सो जी जिदरी बार भी आप एक स्टेटमेंट को एक्सेक्यूट करना चाहें वह आप एक्सेक्यूट करवा सकते हैं इसके जरिये से और फॉर लूप यूजिस दफॉर पैराम लूप कंट्रोल इंपरता है और उस लूप कंट्रोल इंपर इंटस्टियपर रही होती है सारी की सारी program की logic क्यों पर और जो initialization है वो depend कर रही होती है उसकी condition क्यों पर और तीसरी चीज़ होती है body of the loop जिसके अंदर in fact दो चीज़ी होती है एक जो statement आप execute करना चाहते हैं वो और उसके साथ change जिसको या तो increase increment होगा या या decrement होगा अब ये increment या decrement हम यूज करेंगे ये depend करता है उसकी condition क्यों पर मिन्स के overall जो condition है वो depend कर रही है overall आपके प्रोग्राम की structure क्यों पर कि आपकी program की logic क्या है और initialization और जो increment, decrement उसको हम change कर रहे हैं वो depend कर रहा है ये decrement यूज करना है वो जैसी condition होगी उसके accordingly हम भी decide करते हैं तो ये तो होगे इसके हवाले से कुछ basic point आप चलते हैं इसके syntax को understand करने हैं पहले सबसे पहले आपने एक चीज़ note कर लेनी है कि जहां पर भी for loop आप यूज कर रहे हैं तो इनिशलाइजेशन वाइल से पहले की जाते थी वाइल में कंडिशन लिखी जाती थी और increment इक्रीमेंट जो था वो body के अंदर किया जाता था यहां पर ये तीनों काम इस for के बाद जो parenthesis होती हैं इनके अंदर ये तीनों के क्या होता है वह हम आगे आने वाले points में देखेंगे सबसे पहले देखेंगे आपने फॉर लिखना है उसके बाद सबसे पहले आपने यहां पर इनिशलाइजेशन जो के counter variable जो आपके पास होगा या loop controlling variable होगा उसको आप इनिशलाइज करेंगे किस values इनिशलाइज करेंगे वो condition पर डिपेंड करता है यानि जो conditional expression या boolean expression है उस पर डिपेंड करता है कि आपको वहाँ पे आपने less than operator यूज किया है या greater than यूज किया है तो less than और greater than की बेस पर आपको यहाँ पर value देखनी होती है कि हम छोटी values इनिशलाइज करेंगे या बड condition लगाएं कि उसके बाद भी semicolon आएगा और increment decrement करेंगे तो इसके बाद semicolon नहीं आएगा और ना इस parenthesis के बाद कोई semicolon आएगा और main जो बात है वो आपने for को small में लिखना है अब जब हम for को यहां लिखे देते हैं तो उसके बाद यह जो curly brackets हैं यहां से लेकर यहां तक इसे कहते है body of the loop यह start होगी और इस body of the loop के अंदर आपको जो statements execute करनी होती है वो हम लिखेंगे जो कि यहां पर लिखाव है body of loop के में जिए body of loop है इसके अंदर जो statements आपने execute करानी है वो आप यहां पर लिख देंगे अब यहां पर procedure किस तरीके से चलता है पहली वो बात कर रहा है कि counter initializes the value of the loop यह जो counter variable है जो आपका loop controlling variable है वो loop को initialize करेगा किसी value से जो आपने user से या तो लिए है तो या आपने खुद initialize कराई है तो conditional expression sets the final value of the loop यह जो उसकी final value है वो उसको set करेगा में इसके conditions को evaluate करेगा चेक करेगा उसकी अभी value क्या रही है और उसको वो compare करता है initialize value के साथ first time और आगे तो फिर उसका increase के बाद जो value है कि फिर उसको वो compare करेगा उसकी final value यानि condition के साथ final values के लिए इसलिए कहते है क्योंकि यह ultimate वो last value होती है जहां अगर उससे वो value exceed कर जाए या उससे बाहर चली जाए तो फिर loop को terminate करने में help करेगी कुछ infinite loop होते है ना infinite loop होते है जिसके condition कभी falls ही नहीं होती है यह भी एक error है एक तरह का तो कभी भी ऐसा नहीं होगा कि एक ऐसा loop आप बनाए जिसके अदर condition कभी falls ही नहीं मतलब क्या है कि हमने एक loop को less than use कर लिया और फिर हम कहते है कि जब तक यह से छोटी है value और साथ साथ हम उसको increase कराई जा रहे है तो वो तो बढ़ती जाएगी और वो दूसरे बालब जो variable की value गवर मेंशा चोटी रहेगी तो terminate होता ही नहीं है तो यह आपने इसको देखना operator used in the conditional expression यहनी जो increment decrement है वो depend कर रहा है उसके relational operator पर के less than use किया गया है या greater than use किया गया है कि while loop के अंदर में मैंने आपको बताया था point यह आपको वहां से clear होगा उसके बाद next जो point है वो है जो body of loop consist of set of statements which are to be executed until the specified condition remains true कि जो body of loop है यह consist of a set of the statements which are to be executed until the condition specified remain true यहनी जबता condition true रहेगी तो उसकी body के अंदर जो statements है वो execute होंगी अगर वो false हो जाएगी तो उसकी body के अंदर जो statements execute नहीं होगी बलके loop terminate कर जाएगा note there is no semicolon at the end of the increment or decrement operator जो मैंने शुर्ण बताया also there is no semicolon at the end of the for loop जो के मैंने बिल्कुल जब syntax बताया तो मैंने आपको बताया कि यहाँ पर भी semicolon नहीं है और यहाँ पर भी semicolon parenthesis के end के बाद भी नहीं है अब चलते हैं जी हम next point के तरफ और वो है हमारे पास के बात करता है कि for loop first will initialize the loop controlling variable then it will check the condition पहले ही initialize करेगा फिर वो condition check करेगा if condition evaluates to true अगर वो true होती है तिन the body of the loop will be executed फिर वो body of the loop को execute करेगा if condition becomes false then the statements following the body of the loop are executed कि अगर वो false हो जाती है तो फिर इस body के बाद अगर कोई यहाँ पर statements है तो वो execute होगी अगर नहीं है तो फिर वो loop भी terminate कर जाएगा और फिर आपका program भी terminate कर जाएगा तो तब हम कहेंगे कि loop termination और program termination एक ही point पर होए if no statements are there यानि अगर उसके बाद भी कोई statement नहीं है then program will be terminate तो program overall जो program है वो भी terminate कर जाएगा अब इसके flow chart program देखें तो इसके अंदर आप देखें सबसे पहले आपका control आएगा वो सबसे पहले जो initialize करेगा expression को यह जो counter variable है यह loop controlling variable उसको वो करेगा initialize initialize करने के बाद वो condition check करेगा अगर वो true है तो वो four loop की body में जो statements है उसको वो करेगा execute और उसके बाद update करेगा उसको update क्या मुराद है यह नहीं increment या decrement जो operators है उसके अंदर वो increase या decrease वो करने के बाद और फिर वो दुबारा जाएगा condition के पास अगर true है तो फिर वो body को execute और फिर increase decrease लेकर फिर उपर condition के पास चला जाएगा फिर यह इसको execute करेगा फिर इसके अंदर increase या decrease करेगा और यह condition के पास जाता रहेगा जब तक यह true है तो यह दुबारा इसको execute करके वापिस इसके पास और यहीं पर loop रहेगा अब condition अगर हो गई false तो फिर वो इस set से हो हुदा हुआ और लूप को कर दे का terminate अब अगर यहां पर कोई और statements है जो लूप के बाद है तो फिर वो execute होंगे अगर वो नहीं है तो यहां पर program भी आपका terminate कर जाएगा यह है इसका flow chart इससे जरा help हो जाती है असानी से समझने में पेपर में आता आपने इसको बना देन चोटा सब program है बिल्कुल सादा सा जो कि हमने series जो है वन से लेकर 10 तक print करने जो है वाइल लूप में भी की थी तो सबसे पहले हम क्या करेंगे preprocessor डारेक्टिव जो है std io.h और konio.h यह और main function यह हम लिखते हैंगे उसके बाद यहां से लेकर यहां तक ही है body of the program और जो यह curly brackets अंदर जो दी हुई है इसे कहते है body of the loop क्योंकि यह loop के बाद आ रही है हमने सबसे पहले body of the program में एक variable ले लिया है जिसको हम counter variable कहते हैं या loop controlling variable कहते हैं यह integer data type इसकी है और इसको हमने नाम दिया है k का और इसको हमने यह variable declare कर दिया तो variable declaration आपको पता है अब हम for use करेंगे और k को हमने कर दिया है initialize 1 से initialize किया है क्योंकि less than operator यहाँ पर condition में use हुआ हुआ है तो कि इसकी एक value है 1 और उसके बाद हम कहते है कि जब तक यह छोटा रहता है 11 से उसके बाद उसका increment हमने कर दिया कि इसकी value को बढ़ा हो अब देखो less छोटी value थी और lesser operator तो increment आएगा बड करता है इस condition की उपर कि आपने condition में relational operator in fact use कौन सा किया है उसकी उपर आपका increment decrement और initialization in fact depend करते है और last पर कोई semicolon नहीं है अब यह इसकी value 1 है 1 is less than 11 condition 2 है increase करेगा value 2 हो जाएगी निचे आएगा और यहाँ पे printf में लिखा हूँ है percentage d मतलब उसकी value को print करना है और यहाँ पर अब देखें comma और k, k की value तो यहाँ पर k की value क्या है 1 जो शुरू वाली है वो उसको वो यहाँ पर print कर देगा और increased value को लेकर दुबारा condition को check करेगा अब condition increase value है 2, 2 को check करे के condition को तो अगर वो देखे तो 2 is less than 11 2 छोटा है 11 से अभी condition true है तो वो नीचे आएगा इसको increment ले लेगा और 2 की value जो increase से पहले उसको print कर देगा यानि वो 1 प्रिंट करेगा फिर 2 प्रिंट करेगा 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 10 होगी उसके बाद increase लिए अब 11 11 को जब वो करेगा तो 11 is not less than 11 बाट equal to तो condition false होगी अब वो इस body में नहीं आएगा और इस body से बाहर से ला जाएगा यहाँ पर देखें तो get ch लगाव है जो के screen पर output को हम देखने के लिए यहाँ पर use करते हैं so that कि जब तक हम कोई key press न करें program रुकर है ताकि हम output उसका देख सकें initialization may be made outside the parenthesis of for loop यहनी जो initialization है शुरू वाली वो आप उसकी body से बाहर कर सकते हैं मतलब जो parenthesis है in fact form की उससे आप बाहर कर सकते हो if done so अगर आप ऐसा करते हैं that user must put semicolon over there तो फिर user को वहाँ पर semicolon लगाना है initialization will be made before the for loop condition तो फिर अगर आप वो ऐसा करेगा तो फिर initialization को क्या करेगा for loop की condition से पहले करेगा मतलब क्या होगा अगर हम इसका syntax देखें अगर आप initialization यहाँ पर नहीं करना चाहते तो फिर इस for से पहले यहाँ पर initialize करेंगे और initialize कर देंगे हम इसको जैसे program मनाए तो हम कह देंगे के k is equal to one वो हम यहाँ लिखें और last पर semicolon आएगा लेकिन आप अगर इस part को यहाँ से skip कर रहे हैं तो यह वाला जो semicolon है इसका यहाँ पर put फिर भी किया जाना लाजमी है अगर आप इसको skip करेंगे तो वो फिर syntax error आजएगा यह उसके syntax का part है अच्छा उसके बाद next जो point है वो कहता है कि increment or decrement में also भी made outside the parentheses of the loop यह भी parentheses से बाहर किया रहा सकता है if done so then must be made within the body of the loop अगर आप ऐसा करते हैं तो increment decrement को body of loop में किया जाएगा अगर आप इस program को देखें तो अगर हम यह increment decrement जो कि यहाँ पर increment किया गया कि प्लस प्लस अगर आप इसको यहाँ नहीं करते तो एक तो यह है कि semicolon यह वाला लाजमी आएगा यहाँ पर और दूसरा इस increment को इस body के अंदर किया जाएगा मतलब आप यहाँ पर इसको लिख लें और printf को और printf के बाद आप यहाँ पर लिखते के प्लस प्लस लेकर उसके बाद फिर semicolon यहाँ पर उसका लगा लगा जाएगा जब यहाँ पर लिखेंगे तो अगर separately लिखते हैं तो एक यह आपने point देख लाए ना मतलब कि यह दोन यहाँ पर फोर के बाद नहीं लिखते तो यह पर नहीं लिखते तो फिर वो body में लिखा जाएगा if for only uses two semicolon for loop only uses the two semicolons one after the initialization and the second after the conditional expression but no semicolon after change याँ इन्क्रीमेंट के बाद जो है वो किसी तरह का भी कोई वहाँ पर semicolon use नहीं किया गया है एक तो यह चीज़ आपने यहाँ पर note कर लेनी है तो यह नहीं semicolon सिरफ जो है वो दो use किये गए है आप और करें तो एक semicolon है यह initialization के बाद और एक semicolon है यह आपका अगर आप यह देख पाए 11 के बाद यहाँ पर ठीक है condition के बाद लेकर यह दो semicolon है पीसरा semicolon इसके अंदर अगर आप इस पार्ट को इसलेज़ेशन को आप फॉर से पहले ले जाए तब भी semicolon को लगाना है और अगर इस increase or decrease जो हम change कहते है इसको body में लिख दे तो तब भी semicolon को आपको लगाना है तो दो semicolon है इसके syntax के अंदर अब if the above changes are made the new syntax of the for loop would be like this counter जो की initialization variable है अगर हमने उपर k लिया तो k is equal to हमने यहाँ पे value 1 ले ले लेनी है इस तरह करके तो यह इस से पहले आ जाएगा four से उसके बाद आपने यह देखे semi column यहाँ पूट कर दिया conditional expression लगाएंगे उसके बाद semi column पूट कर देंगे और इसके last पर semi column नहीं है body आएगा यहाँ पर जो statement आप execute करना चाते है वो लिखोगे और उसके बाद increase या decrease यहाँ पर लिखेंगे और उसके बाद semi column लगाएंगे तो यह इस तरह करके इसका change आजाएगा अगर हम जो दो पार्ट है initialization और change को अगर हम move करते हैं तो इस तरह changes आएगी आपके syntax के अंदर उसके बाद जो point है वो अगर आप देखें तो वो कहता है we may also use the multiple increment in the for loop एक से ज्यादा variable बास दाफ़ा कुछ प्रोग्राम होते हैं जिसके अंदर हम loop controlling variable एक से ज्यादा use कर रहे होते हैं अब अगर एक से ज्यादा है तो initialize भी जितने variable होंगे उतने ही initialize ह भी आएंगे और यह खास वर पर तब किया जाता है जब आपकी compound condition बनती है तो उसमें फिर हमें क्या करना है कहता है कि you may use the multiple increment in for loop it is only done when logical operators are used in the for loop if done so then the increment or decrement would also be used accordingly फिर वो increment decrement भी उसी तर आएगा initialization भी उसी तर आएगी और condition आपकी compound बन जाएगी क्योंकि उसमें logical operators use होंग just look at the example like this कि अगर आपके ने दो variable लिए एक i और j तो आप i को भी initialize कर दिया लेकर यहाँ पर comma place करेंगे और फिर j को भी initialize कर दिया और इनको declare obviously पहले किया जाएगा यह दोनों की दिनों आप लोग controlling variable है जिनको हम counters कहेंगी और यह semicolon इसके बाद होगा last अगर तीन के बाद तीसरे के आखिर पर semicolon होता अब यहाँ पर देखें i less than 10 एंड j less than 10 तो i की value भी और यहाँ पर semicolon है i की value भी increase कर दो और comma j की value भी increase कर दो अब यहाँ पर comma note कर ले इन increment के दिया में condition के बाद यहाँ पर semicolon note कर ले और इसके initialization के बाद semicolon note कर ले जो के पहले भी था लेकर नगर दो initialization हो तो comma से separate करना है तो जो increment decrement होगा उसको भी आपने comma से separate करना है अब आ जाई है इसके next point की तरह वो कहता है from the above syntax it is a clear that two counter variables are separated by the comma but no comma or the semicolon has been used between the conditional expression क्योंके वहाँ पे तो and only the logical operator and ठीक है यह double ampersand sign and operator होता है और or operator यह वाला है यह भी logical operator will be used between the between them उनके दर्मान या यह use होगा या फिर or operator use होगा depend करता है program की logic पर similar similar note similarly यहाँ पर होना है similarly note a comma between the similarly note a comma between the two increment क्या आप उसके दर्मान comma भी आप देख लीजिए कि यहाँ पी यह देखें two increment के दिमान comma हा रहा है यह थे इसकी कुछ important points example भी आपको बता दी इस हवाले से मजीद question आप comments में हमाले साथ share कर सकते हैं तो बाकी यह थी वीडियो अगर आप को आपकी वीडियो अच्छे लगे तुसका आप लाइक कर लें share कर लें दूसरों के साथ अगर आपको अच्छे नहीं लगे तुसको आप डिस लाइक और वीडियो देखने का शुक्रिया झाला से अगर आपको मा Значит życie बें झाला